आइए आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है अधोलिखितम श्लोकम पठित्वा प्रदत्त प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। अर्थात नीचे लिखे हुए श्लोकम पठित्वा श्लोक को पढ़कर प्रदत्त प्रश्नानाम दिए हुए प्रश्नों के उत्तराणि उत्तर लिखत लिखो। अर्थात नीचे एक श्लोक दिया हुआ है, उस श्लोक को हमें पढ़ना है और उसके आधार पर जो प्रश्न दिए हुए हैं उन प्रश्नों के उत्तर हमें लिखना है। आचार्यात् पादमादत्ते पादम शिष्यः स्वमेधया कालेन पादमादत्ते पादम स ब्रह्मचारी भी। ये श्लोक है, पाठ में हमने पढ़ा है। तो इस श्लोक के आधार पर विभिन्न प्रश्न दिए गए हैं। क्या क्या प्रश्न दिए गए हैं? प्रश्न है नंबर एक, कस्मात् पादम आदत्ते, किससे पादम, पाद को अर्थात एक चरण को, एक भाग को आदत्ते ग्रहण करता है या सीखता है। तो श्लोक हमारे सामने है, श्लोक के आधार पर उत्तर हमको देना है। तो ध्यान दीजिएगा, इस तरह के जब प्रश्न पूछे जाते हैं तो प्रश्नों को देखिए और श्लोक को देखिए, प्रश्नों की भाषा में उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। जैसे कस्मात, कस्मात शब्द कैसे बना है? किम यह शब्द है, इसमें पंचमी भक्ति का योग हुआ है और इस तरह से रूप बना है कस्मात। तो ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें, श्लोक में ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें पंचमी भक्ति का योग हुआ है, ये आपको देखना है। तो पूरा श्लोक देख लीजिए। आचार्यात् पादमादत्ते पादम शिष्यः स्वमेधया कालेन पादमादत्ते पादम स ब्रह्मचारी भी। इस, इस श्लोक में आप देखें कौन सा पद है जिसमें पंचमी भक्ति का योग हुआ है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि हमारा जो प्रश्न है कस्मात् पादम आदत्ते ये कहा गया है। तो कस्मात् के स्थान पर यह प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर हमको उत्तरवाचक जो शब्द है उसको लिखना है। तो इसलिए हम देखेंगे कस्मात् जो जिसमें पंचमी भक्ति लगी हुई, तो श्लोक में ऐसा कौन सा पद है जिसमें पंचमी भक्ति लगी हुई है। तो देखते हैं आचार्यात, हाँ यहाँ पंचमी भक्ति है, तो बस यही उत्तर का वाला पद है, उसको लिख देना है आपको। क्या करना है? आचार्यात पादम आदत्ते, आचार्य से या गुरु से एक भाग को शिष्य ग्रहण करता है, सीखता है। इतना कर दीजिए, हो गया उत्तर। अगला प्रश्न है, कह ब्रह्मचारी भी पादम आदत्ते, कौन ब्रह्मचारियों से पादम आदत्ते अर्थात एक भाग को सीखता है।
तो सीखता कौन है? किसके सीखने की बात कही गई श्लोक में? बात कही गई है, श्लोक देख लीजिए। आचार्यात पादमादत्ते पादम शिष्य स्वमेधया, कालेन पादमादत्ते पादम स ब्रह्मचारी भी। सीखता कौन है? कह कह आदत्ते, कौन लेता है, कौन सीखता है? तो शिष्य कर्ता कौन है? इस वाक्य का अस्मिन वाक्य कर्ता पदम किम? तो अस्मिन वाक्य कर्ता पदम अस्ति शिष्य। अर्थात इस वाक्य में कर्ता पद क्या है? श्लोक में कर्ता पद कौन सा है? तो शिष्य है। तो कह ब्रह्मचारी भी है पादम आदत्ते, कौन ब्रह्मचारियों से एक भाग को सीखता है? तो शिष्य शिष्य ब्रह्मचारी भी पादम आदत्ते। शिष्य सहपाठियों से एक भाग को सीखता है। जैसे बच्चा विद्यालय जाता है तो विद्यालय में कुछ समय तक विद्यालय में रहता है, कक्ष में रहता है और शेष समय विद्यालय प्रांगण में रहता है, अपने मित्रों के साथ रहता है, तब वह अपने मित्रों के साथ रहकर वहाँ उन चीज़ों को सीखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन, बुद्धया इति पदाय श्लोके कः पदः प्रयुक्तः? अर्थात बुद्धया बुद्धि से, इति पदाय इस पद के लिए श्लोके श्लोक में कह पदः कह शब्द प्रयुक्तः, कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है? अर्थात बुद्धि से के अर्थ में कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है, इसका उत्तर आपको लिखना है। तो इसका उत्तर होगा क्या? स्वमेधया। बुद्धया इति पदाय श्लोके, बुद्धया मतलब बुद्धि से, तो बुद्धि के अर्थ में श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है ये आपको देखना है। तो श्लोक में हम देखते हैं प्रयुक्त पद है, श्लोक में बुद्धि से इस अर्थ में प्रयुक्त हुआ है मेधया, तो शब्द है यहाँ पर स्वमेधया। तो आप पूरा लिख सकते हैं, स्वमेधया भी लिख सकते हैं और स्वमेधया को भी लिख सकते हैं। तो बुद्धया इति पदाय श्लोके स्वमेधया शब्दः प्रयुक्तः, अर्थात बुद्धि से इस पद के लिए श्लोक में स्वमेधया शब्द प्रयोग हुआ है, ऐसा लिख दीजिए, हो गया।
अगला प्रश्न है, दत्ते इति पदस्य किम विलोम पदम प्रयुक्तम? दत्ते देता है, इति पदस्य इस पद के किम विलोम पदम, के विलोम पद में क्या पद प्रयुक्तम, प्रयुक्त हुआ है? अर्थात दत्ते इस पद के विलोम में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? दत्ते का तात्पर्य होता है देता है, तो इसका उल्टा क्या होगा? देता है का उल्टा क्या होगा? लेता है। दत्ते अर्थात देने और लेने के अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो दत्ते यह क्रियापद है। तो पूरे श्लोक में आप देखिए क्रियापद कौन सा है, तो पूरे श्लोक में एक ही क्रियापद का प्रयोग किया गया है, वो है आदत्ते। तो दत्ते मतलब देता है और आदत्ते मतलब लेता है। तो ये क्या हो गया? देना का उल्टा लेना। तो दत्ते इति पदस्य विलोम इति दत्ते इति पदस्य आदत्ते इति विलोम पदम प्रयुक्तम, ऐसा लिख दीजिए, हो गया। अर्थात दत्ते इस पद के विलोम में आदत्ते पद का प्रयोग श्लोक में किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चतुर्थांशः इत्यर्थम कः शब्दः प्रयुक्तः? चतुर्थांश इस अर्थ में कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है? तो देखिए पूरे श्लोक में यदि हम देखें तो आचार्यात पादम आदत्ते, अर्थात आचार्य से पाद को सीखता है, पादम शिष्य स्वमे शिष्य स्वमेध्य, और एक भाग को वह अपने शिष्य से सीखता है। कालेन पादम आदत्ते, और समय से एक भाग को वह सीखता है, और पादम सब्रह्मचारी भी है, और एक भाग को अपने सहपाठियों के साथ सीखता है। तो इस तरह से पाद जो कहा गया है इसका प्रयोग चार बार किया गया है। अर्थात यदि हम इन चारों में से एक को लें तो ये चतुर्थांश का अर्थ देता है। तो या कहें कि चार पाद मिलकर के एक बनता है, तो एक पाद को ही यदि हम लें तो क्या हो जाएगा, वो वो चतुर्थांश हो जाएगा। तो चतुर्थांशः इत्यर्थम पादः, चतुर्थांशः इत्यर्थम पादम शब्दः प्रयुक्तः, अर्थात चतुर्थांश इस अर्थ में पाद शब्द का प्रयोग हुआ है। ऐसा हिंदी में इसका अर्थ समझ ले, समझ लेते हैं। अगला प्रश्न है, शिष्य इति कर्तृपदस्य क्रियापदम किम?
श्लोक में शिष्य शिष्य यह पद आया है, इसका यह कर्ता पद है। तो कर्ता है तो कोई पद ऐसा भी होगा जो क्रियापद होगा। तो यही पूछा जा रहा है, शिष्य इति कर्तृपदस्य क्रियापदम किम, अर्थात शिष्य इति लिखा है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ शिष्य इति यह संधि पद है, संधि विच्छेद करेंगे तो रूप बनेगा शिष्य इति, विसर्ग संधि। तो शिष्य इति कर्तृपदस्य क्रियापदम किम, शिष्य यह जो कर्तृपद है अर्थात कर्ता पद है, इसका क्रियापद क्या है। वाक्य में आप जानते हैं, वाक्य में एक क्रिया और एक कर्ता और एक क्रिया का होना आवश्यक होता है। तो यहाँ पर शिष्य यह तो कर्ता पद है, इसके लिए कौन सा क्रियापद का प्रयोग किया गया है यह पूछा जा रहा है। तो पूरे श्लोक में देखें तो क्रियापद कौन सा है, आदत्ते। शिष्य क्या करता है, शिष्य क्या करता है, वह लेता है या सीखता है। तो शिष्य आदत्ते, शिष्य या शिष्य इति कर्तृपदस्य क्रियापदम आदत्ते हो गया, इतना लिख दीजिए, पूर्ण विराम लगा दीजिए, या आदत्ते अस्ति ऐसा भी लिख सकते हैं आप। तो शिष्य इति कर्तृपदस्य क्रियापदम आदत्ते अस्ति ऐसा कर दीजिए, पूर्ण विराम लगा दीजिए, ऐसा भी कर सकते हैं, या केवल आदत्ते करके पूर्ण विराम लगा दीजिए, हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है रिक्त स्थानानि पूरयत। इसका तात्पर्य होता है रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। विभिन्न परीक्षाओं में आप लोगों ने देखा है कि तरह तरह के प्रश्न आते हैं, उनमें से रिक्त स्थान से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो वैसा ही प्रश्न इस पाठ के आधार पर ये अभ्यास में दिया हुआ है। तो आइए उसको हल करने का प्रयास करते हैं। क, स्वल्पम तथा रिक्त स्थान बहवश्च विघ्नाः, ये प्रश्न है। अब रिक्त स्थान जो है इसके लिए कोई विकल्प नहीं दिया गया है, क्योंकि पाठ के आधार पर प्रश्न है और पाठ हमने भलीभांति पढ़ लिया है, इसलिए इन प्रश्नों के उत्तर भी हम सरल, सरलता व सहजता से दे सकते हैं। तो क्या आएगा यहाँ उत्तर? स्वल्पम तथा किसकी बात कही गई थी? आप लोगों ने श्लोक पढ़ा, उसमें आया है ये, तो उसके आधार पर इसका उत्तर होगा स्वल्पम तथा आयु बहवश्च विघ्नाः। स्वल्पम तथा आयु, आयु कम है और उसमें विघ्न बहुत अधिक हैं। यह श्लोक की पंक्ति में आया था ना, हाँ, तो प्रश्न वहीं से है। तो उत्तर क्या होगा? स्वल्पम तथा आयु। अब इसको आप रेखांकित कर दीजिए। ध्यान दीजिएगा, इस तरह के जो प्रश्न आते हैं तो इसमें केवल उत्तर वाला जो शब्द है इसको बस नहीं लिखना है, बल्कि पूरे वाक्य आपको लिखना है और जहाँ पर रिक्त स्थान है वहाँ पर आपको उसकी पूर्ति करना है और साथ ही उसके नीचे एक रेखा खींचना है, अर्थात उसको रेखांकित करना है। उससे यह पता चलता है कि आपने उस रिक्त स्थान की पूर्ति इस तरह से की है या इस शब्द से आपने इस तरह इसकी पूर्ति की है। तो स्वल्पम तथा आयु रेखांकित पद और बहवश्च विघ्ना, शेष चीजों को आपको यथावत रखना है, जस का तस लिखना है। अगला प्रश्न ख, दीनांते च दुग्धम रिक्त स्थान। अब रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो दीनांते च दुग्धम, दिन के अंत में दूध क्या करना चाहिए? क्या करने की बात कही गई थी? पीने की बात की गई थी। तो वहां पर रूप क्या है? पीना चाहिए, इसके लिए रूप क्या बनेगा? तो चाहिए अर्थ में विधिलिंग लकार का प्रयोग किया जाता है। तो, तो पीना इस अर्थ में पा धातु का प्रयोग किया जाता है। तो पा धातु विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप क्या होगा? बिल्कुल सही, पिबेत। तो दिनांते च दुग्धम पिबेत, और यहां रेखांकित कर दीजिए, हो गया उत्तर। ग, ध्यान दीजिएगा, रेखांकित जो प्रश्न आते हैं, रेखांकित रिक्त स्थान से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें आवश्यक नहीं कि अंतिम पद को प्रश्नवाचक बनाया जाए या मध्य के किसी पद को प्रश्नवाचक बनाया जाए। हो सकता है प्रारंभिक पद को भी प्रश्नवाचक बनाया जा सकता है। जैसे यहाँ ग, रिक्त स्थान सुखम न अस्ति, तो सुख नहीं है, किसके समान सुख नहीं, ये आपको बताना है। तो श्लोक में हमने पढ़ा है त्याग समम, तो उत्तर क्या होगा? त्याग समम। शब्द लिख दीजिए, रेखांकित कर दीजिए और शेष जो शब्द है उनको यथावत लिखना है हमको। तो त्याग समम सुखम न अस्ति, त्याग के समान सुख नहीं है, ऐसा। आगे बढ़ते हैं। घ, केसांचिदपि रिक्त स्थान गम्यते, केसांचिदपि गम्यते, किसी के भी साथ जाना जाता है। क्या जाना जाता है? तो केसांचिदपि वस्तुनाम गम्यते, किसी की विशेषता किसी वस्तु के साथ जाना जाता है, अर्थात कोई वस्तु किसके पास है उसके आधार पर उस वस्तु की विशेषता पहचानी जाती है। ये हमने पाठ में पढ़ा है। तो केसांचिदपि वस्तुनाम, इस पद को रेखांकित कर दीजिए, किसको? वस्तु नाम को, और गम्यते लिख दीजिए, हो गया।
अगला प्रश्न, ग, वृक्षाः खाली स्थान शोधकाः, ये भी श्लोक पर आधारित प्रश्न है। तो वृक्षाः शोधक हैं, किसके शोधक हैं? वायु नाम, वायु के। तो वृक्षाः वायु नाम, वायु नाम पद को रेखांकित कर दीजिए। तो वृक्षाः वायुनाम शोधकाः, वृक्ष वायु के शोधक हैं, अर्थात वृक्ष जो है वायु को शुद्ध करते हैं। प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ सुभाषितानि और साथ ही उसके शब्दार्थ और अभ्यास के प्रश्नों को भी हमने हल किया। ध्यान दीजिएगा, ये जो अभ्यास के प्रश्न दिए गए हैं ये केवल नमूने मात्र हैं। विभिन्न परीक्षाओं में इन अभ्यास के प्रश्नों से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इससे, इसके अतिरिक्त पाठ में से भी प्रश्न बनाकर पूछा जा सकता है। तो इसके लिए आपको भली भांति तैयार रहना है। तो निश्चित रूप से आप सभी ऐसा करने में समर्थ होंगे, क्योंकि हमने पाठ का भली भांति अध्ययन किया है, चीज़ों को आपने समझा है। और ये जो सुभाषितानि, सुभाषित जो वचन कहे गए हैं, अर्थात ये जो नीति की बातें कही गई हैं, इन नीति की बातों को हम अपने जीवन में उतारेंगे और अपने जीवन को सुंदर व सुखमय बनाने में समर्थ होंगे। चलिए, इन्हीं भावनाओं के साथ सर्वेभ्यो नमो नमः।